अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ में mutton arbi gosht ki recipe share कर रही हूँ। इसे मैं बहुत कम oil में बनाऊँगी, लेकिन फिर भी ये बहुत ही जायकेदार बन के तैयार होगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। कुकर के अंदर मैंने डेढ़ serving spoon के बराबर oil को गर्म करने के लिए रख दिया है। Oil अब हमारा बहुत अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है। देखिए, यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ की onion को स्लाइसेस में कट करके इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे एक सेकंड के लिए हिला लेंगे। देखिए, यहाँ पे मैंने छः लौंगें ले ली है, आठ काली मिर्चें ले ली हैं, एक badi ilaichi ले ली है, दो choti ilaichi ले ली हैं, एक javitri का पीस ले लिया है, कुछ मैंने dalchini के टुकड़े ले लिए हैं। सभी मसालों को इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसे भी इसी के साथ में चलाते हुए भून लेंगे। देखिए, यहाँ पे मैंने 500 ग्राम के करीब mutton ले लिया है। इसे मैंने अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे भी लगातार चलाते हुए भूनेंगे। गैस का फ्लेम मैंने हाई किया हुआ है, हाई फ्लेम पे इसे भूनेंगे। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे भी लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। लीजिए, ये भून चुका है, इसका कलर चेंज हो चुका है। यहाँ पे मैंने डेढ़ टीस्पून salt ले लिया है, डेढ़ टीस्पून मैंने red chili powder ले लिया है, थ्री टीस्पून के करीब मैंने dhaniya powder ले लिया है, एक चौथाई टीस्पून मैंने हल्दी ले लिया है, हाफ टी स्पून मैंने zeera powder ले लिया है। अब इन सभी स्पाइसेस को इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे अच्छी तरीके से। लीजिए, अच्छे से भून चुका है, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब मैंने इसके अंदर एक कप के करीब पानी ऐड कर दिया है। इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसकी लीड को कवर करके दो से तीन प्रेशर लगा लेंगे, या फिर जब तक ये नाइन्टी परसेंट कुक नहीं हो जाता तब तक इसे गला लेंगे। ये देखिए, इसका मैं प्रेशर रिलीज़ कर रही हूँ। ये देखिए, ये नाइन्टी परसेंट तक कुक हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ चेक करके। लीजिए, मैंने इसे चेक कर लिया है। गैस का फ्लेम मैंने फिर से ऑन कर दिया है। अब इसे हाई फ्लेम पे फिर से भूनेंगे, अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करेंगे। लीजिए, ये भून चुका है। तो अब हम इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐड कर देंगे चॉप करके। चलिए, अब इसे भी भून लेंगे इसी के साथ में। इसे लगातार चलाते हुए भूनना है इसी तरीके से।
कुकर की लिड को मैं कवर कर दूंगी, मीडियम फ्लेम पे इसे भूनने दूंगी तीन से चार मिनट के लिए। लीजिए, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे ताकि oil सेपरेट हो जाए। लीजिए, इसका oil सेपरेट हो चुका है। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम के करीब अरबी ले ली है। इसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे मैंने वॉश करके अच्छी तरीके से इसके अंदर ऐड कर दिया है। एक से दो मिनट के लिए इसी के साथ में इसको भून लेंगे। चलिए, ये भून चुकी है। अब इसके अंदर डेढ़ से दो कप पानी ऐड कर देंगे। आप जितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। अब मैं यहाँ से तीन से इसके अंदर तीन से चार हरी मिर्चों को ऐड कर रही हूँ। चलिए, इसकी लीड को कवर कर देंगे। इसके अंदर दो से तीन प्रेशर लगा लेंगे। लीजिए, दो प्रेशर आने के बाद मैंने इसे इस, इस स्टीम में छोड़ दिया था। अरबी हमारी अच्छे से गल चुकी है। इसके अंदर मैं hara dhaniya ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लेंगे एक बारी। देखिए, मैंने इसको बहुत कम oil में बनाया है। आप चाहें तो oil कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। लीजिए, अरबी भी मैं चेक करके दिखा रही हूँ, ये गल चुकी है अच्छे तरीके से। चलिए इसे डिश आउट कर लेते हैं। देखिए, तैयार है हमारा मटन अरबी गोश्त। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए, मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।